नमस्कार दोस्तों और स्वागत है आज की वीडियो में, जहां हमारे साथ आज Maruti Suzuki की S-Presso VXi plus top variant है। ये जो कार है ना, ये जो कार जो है मिनी SUV आप इसे कह सकते हैं। शुरुआत करते हैं सबसे पहले इसकी चाबी की। तो चाबी की बात करें तो जो मारुति की जो वही टिपिकल जो की आती है वही आती है, जिसके अंदर आपको लॉक और अनलॉक के लिए कीज़ जो है वो मिल जाती हैं। ठीक है, उसके बाद बात करते हैं सबसे पहले इसे डिज़ाइन लैंग्वेज से। देखो डिज़ाइन लैंग्वेज की अगर हम बात करें तो सबसे पहले हमारी नज़र जाएगी इसकी हेडलाइट पर। देखो अगर हम हेडलाइट की बात करें तो सबसे पहले हम देखते हैं इसकी हेडलाइट में यहाँ पर आप देख रहे हो ना, इस तरफ ही आपको थोड़े जो पैटर्न्स हैं जो ये मिल जाते हैं। उसके अलावा अगर हम बात करें तो इसके हेडलाइट के अंदर आपको हेलोजन बल्ब मिलता है, जो कि सिंगल हेलोजन बल्ब ही मिलता है, जो कि आपका हाई बीम लो बीम के लिए यही काम करता है। रिफ्लेक्टर बेस आपको इसके अंदर ये मिल जाता है। फिर बात करते हैं यहाँ पर इंडिकेटर की, तो ये भी आपको रिफ्लेक्टर बेस हेलोजन के अंदर ही मिल जाता है। फिर बात करते हैं यहाँ पर आप देख रहे हो ये ग्रिल तो देखो वैसे तो ये है तो VXi plus variant, लेकिन इसके अंदर आपको क्रोम के अंदर जो ग्रिल है वो नहीं मिलती। वो इसलिए क्योंकि वो जो क्रोम वाला जो इसके अंदर लगता है वो सब एक्सेसरीज़ का पार्ट इसके अंदर दिया जाता है। यहाँ पर आपको सुजुकी का जो लोगो है वो मिल जाता है। उसके बाद अगर हम बात करें तो इस तरफ आपको देखो ये जो डिज़ाइन आप देख रहे हो ना, ये आपको लगेगा कि यहाँ पे आपको फॉग लैम्प के लिए जो है हाउसिंग दी गई है। एक्चुअली देखो ये हाउसिंग नहीं दी गई है, सिर्फ एक डिज़ाइन एलिमेंट है जो कि सुजुकी की तरफ से आपको इस तरफ मिल जाता है। और जो इसका जो बम्पर है ना वो काफ़ी मतलब रगेड इसे दिया गया है, काफ़ी बड़ा दिया गया है और ये जो है मेट फिनिश के अंदर दिया गया है। यहाँ से लेकर अगर यहाँ तक देखोगे तो आपको पूरा मेट फिनिश के अंदर मिलता है, जो कि काफ़ी इसे SUV stand देने के लिए इसके अंदर इस्तेमाल किया गया है। अब अगर वेंट्स की वगैरह की बात करें तो वेंट आपको यहाँ पर भी मिलते हैं और यहाँ पर भी आपको वेंट्स वगैरह मिल जाते हैं। यहाँ पर नंबर प्लेट के लिए जगह जो है वो दी जाती है। इस तरफ आपको मिलता है इसका टोइंग हुक के लिए जगह। ओवरऑल अगर हम सामने की बात करें तो ये जो है कार जो है ये काफ़ी ऊंची आपको नज़र आएगी। फिर बात करते हैं यहाँ पर आप देख रहे हो बोनेट पर यहाँ पर एक आपको वॉशर जो है वो मिल जाता है, जो कि सिंगल वॉशर ही आपको मिलता है। वाइपर की बात करें तो आपको नॉर्मल वाइपर जो है वो मिल जाते हैं, इसके अंदर दो वाइपर आपको मिल जाते हैं। फिर बात करते हैं इसके साइड प्रोफाइल की। अब देखो साइड प्रोफाइल में अगर हम बात करें तो हमारी नज़र जो है पहले जाएगी सबसे पहले जो इसके टायर्स की हम बात करें तो ये जो टायर आप देख रहे हो ये आपको स्टील रिम के अंदर ही मिल जाते हैं। ऊपर जो आप देख रहे हो ये आपको व्हील कवर जो है वो मिल जाता है। ठीक है, व्हील कवर की बात करें तो क्वालिटी काफ़ी अच्छी है और जो व्हील कवर है वो डिज़ाइन भी काफ़ी सुंदर किए गए हैं। टायर साइज़ की अगर हम बात करें तो टायर साइज़ आपको इसके अंदर 14 इंच के जो टायर है वो मिल जाते हैं। अब देखो इसे SUV type अगर बनाया गया है तो वो जो इसका ग्राउंड क्लियरेंस है उसको बढ़ाने के लिए जो सस्पेंशन जो ट्रेवल है वो इसके अंदर अच्छा खासा जो है मिल जाता है। दूसरी बात, अगर आप यहाँ पे देखोगे तो आपको जो नीचे जो आप जगह देख रहे हो ना, ये सब आपको अच्छे तरीके से कवर मिलती है, जो इंजन प्रोटेक्शन के लिए एक्चुअली यूज़ होती है। ठीक है, अब बात करते हैं इसके फेंडर की। देखो फेंडर पे देखोगे तो आपको इंडिकेटर जो है नज़र आएगा, क्योंकि इंडिकेटर जो आपको यहाँ पर ORVM पे नहीं मिलता।
उसके बाद बात करते हैं इसके ORVM की। देखो ORVM जो है ये दिया गया है बॉडी कलर में, सुंदर भी काफ़ी है और काफ़ी चंकी इसे दिया गया है। साइज़ की बात करें तो जिस हिसाब से ये कार है, छोटी कार है, उसी हिसाब से इसका जो ORVM है वो दिया गया है और इसे आप हाथ से ही एक्चुअली एडजस्ट कर सकते हो अंदर से, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें इसके डोर हैंडल की, तो देखो डोर हैंडल है वो भी आपको बॉडी कलर में मिलता है, लेकिन ये इस टाइप के मिलते हैं। यहाँ पर आपको चाबी लगाने के लिए जगह मिलती है। पीछे का जो डोर है उसकी भी जो डोर हैंडल है वो इसी टाइप का मिलता है, लेकिन बॉडी कलर के अंदर आपको ये मिलता है। फिर बात करते हैं पीछे के टायर की। देखो पीछे के टायर की अगर बात करें तो यहाँ पर भी आपको सस्पेंशन ट्रेवल जो है वो अच्छा खासा देखने को मिलता है। आप देख सकते हो कितना ज़्यादा सस्पेंशन ट्रेवल जो है वो मिल जाता है। कवरिंग की बात करें तो यहाँ पर किसी प्रकार की कोई कवरिंग आपको नहीं मिलती, हाँ, लेकिन जो रबड़ पेंट है वो आपको इसके अंदर नीचे यहाँ पर मिल जाता है, जो कि आपकी कार को जंग लगने से बचाता है। टायर साइज़ की बात करें तो आपको वही R14 inch का इसके अंदर जो टायर है वो मिल जाता है। फिर बात कर लेते हैं इसके पीछे की प्रोफाइल की। अब देखो अगर हम पीछे की प्रोफाइल की बात करें तो इसके अंदर आपको दो पार्किंग सेंसर मिल जाते हैं। पहला पार्किंग सेंसर आप देख रहे हो यहाँ पर मिलता है और दूसरा पार्किंग सेंसर आप देख रहे हो यहाँ पर मिलता है। इस तरफ आपको s-presso की जो बैजिंग है वो मिल जाती है, यहाँ पर आपको सुजुकी का जो लोगो है वो मिल जाता है। अब टेल लाइट की अगर बात करें, जो टेल लाइट है ये आपको पूरी तरीके से हेलोजन सेटअप ही मिलता है। देखो यहाँ पर तो आपको सिर्फ रिफ्लेक्टर मिलता है और रियर पार्किंग जो लाइट होती है उसमें, और यहाँ पर आपको इंडिकेटर जो है वो भी हेलोजन के अंदर मिलता है, ब्रेक लाइट जो है वो भी आपको हेलोजन के अंदर दी जाती है। यहाँ पर इसका रिफ्लेक्टर जो है वो दिया गया है। पीछे का बम्पर की बात करें तो पीछे का जो बम्पर है वो भी आपको मैट फिनिशिंग के अंदर ही दिया गया है और काफ़ी बड़ा दिया गया है, जिससे जो ये SUV type दिखने में जो है इसको मदद मिलती है। फिर बात करते हैं इस तरफ, तो इस टेल लाइट में आपको यहाँ पर रिवर्स पार्किंग जो लैंप है वो यहाँ पर दिया गया है। वाइपर, डिफोगर वो सब आपको इसके अंदर नहीं मिलता है, लेकिन हाई माउंट स्टॉप लैंप जो आपको इस यहाँ पर मिल जाता है। ये थोड़ा स्पॉइलर टाइप जो डिज़ाइन आपको इसके अंदर मिल जाता है। अब देखो अगर बूट स्पेस की अगर हम बात करें तो बूट स्पेस जो आपको इसके अंदर 240 लीटर का इसके अंदर बूट स्पेस जो है वो मिल जाता है। बूट स्पेस को खोलने के लिए हमें यहाँ पर जो है चाबी ही लगानी पड़ेगी, किसी प्रकार के रिक्वेस्ट सेंसर या बटन टाइप आपको इसके अंदर कोई चीज़ नहीं मिलती। बूट को जैसे ही हम उठाते हैं वैसे ही आप देखोगे कि जो बूट है वो थोड़े से इशारे से ही अपने आप जो है ऊपर उठ जाता है। और जो इसको ऊपर उठने में जो मदद करता है वो ये जो आप यहाँ पर देख रहे हो हाइड्रोलिक स्टड्स, वो इसमें इसकी मदद जो है करते हैं। फिर बात करते हैं बूट लीड की, तो देखो बूट लीड जो है वो वेल्ड कवर है, है तो प्लास्टिक लेकिन अच्छी तरीके से कवर आपको मिलता है, जो कि देखने में जो है काफ़ी अच्छा लगता है। और फिर अगर हम बात करें इसके बूट स्पेस की, तो बूट स्पेस जो आप देख रहे हो ये आपको 240 लीटर का बूट स्पेस मिलता है। इसके अंदर थोड़ा सामान हमारा जो है वो रखा हुआ है, लेकिन बूट जो आपको अच्छी तरीके से वेल्ड कवर मिलता है, किसी भी प्रकार की आपको इसके अंदर ओपनिंग जो है वो नहीं मिलती। अब बात करें अगर इसके स्पेयर व्हील की, तो स्पेयर व्हील की अगर हम बात करें तो ये भी हाँ जी हाँ, ये भी आपको जो है R14 यानी कि सेम साइज़ का इसके अंदर आपको स्पेयर व्हील जो है वो मिल जाता है और ये भी आपको स्टील रिम के अंदर ही मिलता है। पार्सल ट्रे की बात करें तो पार्सल ट्रे जो है आपको अच्छी खासी जो है इसकी क्वालिटी जो है अच्छी मिल जाती है, मजबूत एक्चुअली ये मिलती है, इसमें किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम जो है नहीं मिलती है। बाकी सब चीज़ों की अगर बात करें तो वो आपको अच्छी तरीके से वेल्ड कवर मिलती है। देखो यहाँ पर जो वायरिंग आ रही है ये भी आपको वेल्ड कवर मिलती है, लाइटिंग भी कवरिंग मिलती है। बाकी सब चीज़ें अगर यहाँ पर भी आप थोड़ा ध्यान दो तो यहाँ पर भी आपको अच्छे तरीके से वेल्ड कवर जो चीज़ें हैं वो सब जो है अच्छे तरीके से कवरिंग जो अच्छी जो है मिल जाती है, ठीक है। अब बात करते हैं इसके रियर सीट की। अब देखो रियर सीट की बात करने से पहले मैं आपको रियर डोर जो है उसके बारे में आपको बता देता हूँ। रियर डोर की देखो ओपनिंग की बात करें तो ऑलमोस्ट 90 डिग्री जो है ये ओपन हो जाता है, जिससे आपको अंदर बैठने में उतरने में परेशानी तो नहीं होगी, ठीक है। फिर अगर हम डोर ट्रिम की बात करें तो डोर ट्रिम में सिंपल साइज़ का डोर ट्रिम है। पहली बात ये जो ग्लास एरिया आप देख रहे हो ये इतना बड़ा आपको ग्लास एरिया जो है वो मिल जाता है। फिर बात करते हैं यहाँ पर आप देख रहे हो ये डोर लीवर इसके अंदर मिल जाता है। मैनुअल विंडो के लिए जो ये है यहाँ पर मिल जाता है और ये यहाँ पर आपको थोड़ा स्पेस जो है वो और मिल जाता है। स्पीकर ग्रिल आपको इसके अंदर नहीं मिलती, पीछे की डोर में स्पीकर ग्रिल आपको नहीं मिलती, स्पीकर ग्रिल जो आपको आगे के डोर में ही मिलती है। अब डोर ट्रिम की बात करते हैं। ये जो आप देख रहे हो सीट, इसकी सीट की अगर बात करें तो सबसे पहले इसके जो थाई स्पॉट की अगर बात करें, देखो ओके ओके आपको इसके अंदर थाई स्पॉट जो है वो मिल जाता है। फिक्स्ड आपको इसके अंदर हेडरेस्ट जो है वो मिल जाते हैं। ये आपको इसके अंदर पार्सल ट्रे मैंने आपको दिखाई दी थी वो मिल जाती है। अब देखो इसके अंदर हम्प की बात करें तो हम्प जो है आपको इसके अंदर इतना जो हम्प है वो मिल जाता है, ठीक है। ये आप देख रहे हो इतना हम्प जो है इसके अंदर आपको मिल जाता है। लेकिन देखो जो सीट है ये आपको पूरी तरीके से बेंच टाइप मिलती है, इसके अंदर किसी भी प्रकार का आपको आर्मरेस्ट जो है नहीं मिलता। इसका मतलब ये है कि आप जितने भी बंदे बैठो, चाहे आपके बीच में एक बच्चा बैठो, बैठने में आपको परेशानी जो है वो नहीं होगी। बाकी जो स्पेस की बात है वो हम अंदर बैठ कर कर ही लेते हैं। सबसे पहले इसके अंदर बैठते हैं और डोर को करते हैं बंद। ओके ठीक है। अभी देखो बात करते हैं इसके लेग रूम की, तो लेग रूम अच्छा खासा लेग रूम, एक्चुअली आप देखो ज़रा अच्छा खासा लेग रूम हमें यहाँ पर मिल जाता है। अब नी रूम की बात करें तो नी रूम भी बहुत ज़बरदस्त इसके अंदर आप मिल जाता है। किसी भी प्रकार की पॉकेट वगैरह जो है सीट के पीछे नहीं मिलती हमें। और ये जो आप देख रहे हो ये भी आपको फिक्स्ड हेडरेस्ट इसके अंदर मिल जाता है। अब थाई सपोर्ट की अगर बात करें तो थाई सपोर्ट जो है वो देखो अगर आप ऐसे बैठते हो इस तरह से तो थाई सपोर्ट की कमी नहीं होती, ठीक है। अब ये सीट थोड़ी सी और आगे इसे किया जा सकता था, लेकिन ठीक है, लेकिन थाई सपोर्ट की इसके अंदर कमी नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर आप इस तरह से बैठते हो, जो कि बहुत से लोग एक्चुअली नहीं बैठते, कुछ ही लोग बैठते हैं, अगर इस तरह से बैठते हो तो थाई सपोर्ट की कमी नहीं है। ऐसे बैठोगे तो थाई सपोर्ट की कमी ऑब्वियसली आपको इसके अंदर मिल जाएगी, ठीक है। सॉरी, ऐसे बैठोगे तो थाई सपोर्ट की कमी नहीं मिलेगी, ऐसे बैठोगे तो थाई सपोर्ट की कमी आपको मिलेगी, ठीक है। हम पे मैंने आपको इसके अंदर दिखाई दिया।
यहाँ पर अगर आप देखोगे तो इस तरफ आपको इसका एक ग्रे हैंडल जो है वो भी मिल जाता है, जो कि फिक्स्ड आपको इसके अंदर मिलता है। अब अगर हम बात करें सेफ्टी के तौर पे तो आपको सीट बेल्ट जो है वो मिल जाते हैं। 2 सीट बेल्ट एक्चुअली इसके अंदर मिल जाते हैं, सॉरी 3 सीट बेल्ट आपको इसके अंदर मिल जाते हैं। 3 सीट बेल्ट देखो, ये आपको 3 पॉइंट सीट बेल्ट मिलते हैं दोनों तरफ, और बीच में जो आप देख रहे हो ना ये आपको 2 पॉइंट सीट बेल्ट जो है वो मिल जाता है। देखो 3 जनों की अगर बैठने की बात करें तो 2 हेडरेस्ट इसके अंदर मिलते हैं जो कि फिक्स्ड मिलते हैं। लेकिन बात करें 3 जनों के बैठने की तो देखो मैं बताऊँ, अगर अडल्ट हैं तो 2 जने जो है वो आराम से इसके अंदर बैठ जाएंगे, ठीक है। लेकिन फिर भी अगर आप तीसरा बंदा इसके अंदर जो है बैठाना चाहो तो आप इसके अंदर एक बच्चा ज़रूर बैठा सकते हो। 3 अडल्ट इसके अंदर नहीं आएंगे क्योंकि कार की जो चौड़ाई है वो थोड़ी कम है, जिस प्राइस रेंज में आती है उसमें इतनी मिलती है, ठीक है, जिस सेगमेंट की ये कार है। और हाँ, 2 अडल्ट आराम से बैठेंगे, एक बच्चा आप चाहो तो बीच में जो है बैठा सकते हो। उसके बाद बात करते हैं इसके डैशबोर्ड की। तो डैशबोर्ड की अगर बात करें तो आप देख सकते हो इसके अंदर डैशबोर्ड है वो काफ़ी अच्छा डिज़ाइन किया गया है, काफ़ी खूबसूरत एक्चुअली ये डिज़ाइन किया गया है। अब और क्या चीज़ें हमें मिलती है वो हम सब आगे जाकर बात करते हैं। अब बात कर लेते हैं इसके फ्रंट रो की। फ्रंट रो की बात करने से पहले हम सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके फ्रंट डोर ट्रिम की। तो देखो डोर की सबसे पहले मैं बात बता देता हूँ, बहुत ही वाइड ओपनिंग है, ऑलमोस्ट 90 डिग्री ओपन हो जाता है। दूसरी बात, जो डोर की जो साइज़ है वो भी काफ़ी आपको बड़ी मिल जाती है, जिसकी वजह से डोर की ओपनिंग जो है वो ऑटोमेटिकली काफ़ी बड़ी आपको मिल जाती है। अब देखो डोर ट्रिम की अगर बात करें तो इसके अंदर भी सिंपल सी चीज़ें आपको दी गई हैं। पहली बात देखो, ये जो आप देख रहे हो यहाँ पर आपको ये डोर लीवर जो है वो दिया गया है। उसके बाद यहाँ पर आपको थोड़ा सा स्पेस जो है वो और दिया गया है। फिर यहाँ पर आपको एक वाटर होल्डर मिलता है, थोड़ा स्पेस और मिल जाता है। और जी हाँ, यहाँ पर आपको मिलता है इसके पास में स्पीकर ग्रिल, यानी कि आपको इसके अंदर दो स्पीकर जो है मिल जाते हैं। और अगर हम बात करें इसके विंडो एरिया की, तो देखो विंडो एरिया जो है पीछे का जो ग्लास था, पीछे के जो डोर था उसका जो ग्लास था उससे भी ज़्यादा आपको बड़ा विंडो एरिया इसके अंदर मिल जाता है। दूसरी बात, आप जो ये आप देख रहे हो ना, यहाँ पर कटआउट तो दिया गया है, लेकिन आपको जो ORVM है वो आपको बाहर से ही जो है मैन्युअली जो है सेटअप करना पड़ेगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं इसके ड्राइवर सीट की। ड्राइवर सीट की बात करने से पहले मैं आपको दिखा देता हूँ इसके 3 पेडल जो आपको यहाँ पर मिलते हैं। फुट रेस्ट वगैरह सब आपको यहाँ पर नहीं मिलता है। यहाँ पर आप देख रहे हो, यहाँ पर आपको इसका हेडलाइट एडजस्टर वो मिलता है, थोड़ा सा स्पेस आपको यहाँ पर मिलता है। इंजन कट ऑफ का बटन यहाँ पे मिलता है। एक चीज़ जो मैंने आपको गलत बताई थी वो थी ORVM के बारे में। एक्चुअली ORVM जो है वो ऑटोमेटिकली यहाँ से एडजस्ट कर सकते हो। ये देखो लेफ्ट और राइट के ऑप्शन यहाँ पर देखे, लेकिन ये यहाँ पर देखे, ये थोड़ी मैंने नई सी चीज़ देखी कि आपको ना तो यहाँ पर मिलता है ना ही यहाँ पर मिलता है, लेकिन आपको यहाँ पर जो है इसके ORVM के कंट्रोल्स है वो मिल जाते हैं, जो कि अच्छी बात है, आपको मिलते हैं, लेकिन यहाँ पर मिलते हैं। थोड़ी जो पोजीशन जो है वो यहाँ पर चेंज कर दी गई है, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं इसके ड्राइवर सीट की। अब ड्राइवर सीट की बात करें तो उसके थाई स्पॉट की अगर बात करें तो थाई स्पॉट इसके अंदर आपको अच्छा खासा मिल जाता है, इतनी जगह मिलती है। दूसरी बात, अगर आप सीट को देखोगे तो ये काफ़ी उठी हुई है आगे से, जिससे आपको थाई स्पॉट में हेल्प मिलती है। अगर इसके फैब्रिक की बात करें तो थोड़ा लेदरेस टाइप फिनिश आपको यहाँ पर मिलता है, बाकी सब आपको कपड़े के अंदर जो फिनिश है वो मिल जाती है। रिक्लाइन एंगल जो आप यहाँ से इसका जो है एडजस्ट कर सकते हो, सीट को आगे और पीछे कर सकते हो। चार तरीके से सीट जो है एडजस्ट हो जाती है। फिर यहाँ पर आप अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको बूट खोलने के लिए और जो पेट्रोल डलवाने के लिए जो जगह होती है उसे खोलने के लिए यहाँ पर आपको इसके जो कीज़ है वो दी जाती हैं। अब बात करते हैं इसके अंदर बैठकर। डोर को करते हैं बंद। अब सबसे पहले हम इसके स्टीयरिंग व्हील की अगर बात करते हैं तो स्टीयरिंग व्हील में इस तरफ आपको किसी प्रकार के कंट्रोल्स वगैरह जो है नहीं मिलते। इस तरफ आपको कंट्रोल्स मिलते हैं जो कि इस पर्टिकुलर स्क्रीन के आपको कंट्रोल्स जो है वो मिल जाते हैं। बाकी जो आप यहाँ पर देख रहे हो टेलीफोन के कंट्रोल मिलते हैं और एक्चुअली इसके अंदर वॉइस असिस्ट भी आपको मिलता है। सुजुकी का लोगो मिल जाता है बीच में और यहाँ पर आपको एयर बैग भी मिल जाता है। किसी भी तरह से ये लेदर रैप आपको नहीं मिलता। अब कार को करते हैं ऑन और मैं दिखाता हूँ आपको इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। अब देखो अगर इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात करें तो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको फुली डिजिटल मिल जाता है। यहाँ पर आपको स्पीड मिल जाती है। यहाँ पर इसकी आप देख रहे हो छोटी सी MID जो है वो मिल जाती है और बाकी सब इसकी जो इन्फॉर्मेशन चेंज करने के लिए यहाँ पर आपको एक बटन जो है की जो है यहाँ पर मिल जाती है। फिर इसके म्यूजिक सिस्टम जो है उसकी बात कर लेते हैं। देखो इसके अंदर म्यूजिक सिस्टम जो मिलता है आपको, उसकी टच रिस्पॉन्स की अगर बात करें तो टच रिस्पॉन्स जो है ये काफ़ी अच्छा टच रिस्पॉन्स एक्चुअली मिल जाता है। देख रहे हो आप कितना अच्छा टच रिस्पॉन्स जो है वो मिल जाता है। ये लेगी भी नहीं है। दूसरी बात इसके अंदर बहुत सी ऐसी आपको चीज़ें नहीं मिलती जिससे आप कंफ्यूज हो, नॉर्मल सी चीज़ें दी गई हैं और काफ़ी स्मूथली ये एक्चुअली काम करता है। ऑक्स वगैरह, USB या ब्लूटूथ सब आप इसके अंदर देख सकते हो। एंड्रॉयड ऑटो कार प्ले वो सब आपको इसके अंदर मिलता ही है। दोनों जो ड्राइवर डोर हैं, जो फ्रंट रो के जो ड्राइवर सॉरी जो फ्रंट रो के जो डोर हैं उनके लिए जो पावर विंडो के जो कंट्रोल्स है वो आपको यहाँ पर मिलते, डोर पर नहीं मिलते। यहाँ पर आपको हैजार्ड लैंप का जो ऑप्शन है वो मिल जाता है। और फिर अगर हम बात करें इसके नीचे तो आपको यहाँ पर मिलता है इसका मैनुअल AC। और AC के नीचे अगर हम देखें तो यहाँ पर आपको 12 पावर सॉकेट का जो पोर्ट है वो मिल जाता है। और अगर हम बात करें फिर इस तरफ तो आपको यहाँ पर USB और ऑक्स के पोर्ट्स जो हैं वो मिल जाते हैं। ठीक है, अब इसके नीचे देखोगे तो यहाँ पर थोड़ा स्पेस आपको और मिल जाता है। यहाँ पर आपको वाटर होल्डर जो है वो मिल जाता है। फिर बात करते हैं इसके अंदर आपको 5 स्पीड का जो मैनुअल ट्रांसमिशन मिलता है उसकी बात करते हैं। यहाँ पर आपको इसका 5 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन जो है वो मिल जाता है। यहाँ पर स्पेस तो मिलता है लेकिन इसे अच्छे तरीके से कवर नहीं किया गया, एक्चुअली ये यूटिलाइज जो है नहीं किया गया, इसे और अच्छे तरीके से यूटिलाइज जो है वो किया जा सकता है। यहाँ पर आप देख रहे हो इसका जो पार्किंग ब्रेक है वो आपको इसके अंदर मिल जाता है। अब ग्लव बॉक्स की बात कर लेते हैं तो ग्लव बॉक्स से जस्ट ऊपर अगर देखोगे तो आपको यहाँ पर थोड़ा स्पेस जो है वो मिल जाता है। फिर ग्लव बॉक्स की बात करें तो ये डिसेंट एक्चुअली है। दूसरी बात ये कूल्ड आपको इसके अंदर मिल जाता है। ठीक है, ये आप जो देख रहे हो इसके एसी वेंट्स का जो डिज़ाइन है ये कुछ इस तरह का आपको इसके अंदर मिल जाता है। अब बात कर रहे हैं कार नॉइज़ की, तो कार को करते हैं ऑन। ओके, तो कार नॉइज़ की अगर बात करें तो कुछ खास नॉइज़ है नहीं, और अगर हम वाइब्रेशन की बात करें तो वाइब्रेशन भी इसके अंदर कुछ खास आपको इसके अंदर देखने को नहीं मिलते। अगर यहाँ पर गियर लीवर की अगर बात करोगे तो आपको यहाँ पर भी कोई वाइब्रेशन जो महसूस नहीं होंगे। हैंडल की बात करोगे तो भी आपको यहाँ पर भी किसी प्रकार के जो वाइब्रेशन है वो महसूस नहीं होंगे, ठीक है। और अगर यहाँ पर देखोगे तो आपको यहाँ पर वाइपर के कंट्रोल्स मिल जाते हैं। इस तरफ अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको इसके हेडलाइट के कंट्रोल्स हैं वो मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको किसी प्रकार का कोई मिरर वगैरह नहीं मिलता सनवाइज़र के अंदर। इस तरफ भी आपको किसी प्रकार का मिरर वगैरह जो है नहीं मिलता सनवाइज़र में। लाइटिंग की बात करें तो ये आपको हेलोजन के अंदर ही दी जाती है। यहाँ पर इसका जो IRBM है वो दिया जाता है, जो कि एडजस्टेबल नहीं है। यहाँ पर आप देख रहे हो इसका फिक्स्ड जो ग्रे पैनल जो है वो मिल जाता है। अब बात कर लेते हैं इसके एसी के परफॉर्मेंस की। तो देखो एसी की परफॉर्मेंस की अगर बात करें तो अच्छा खासा परफॉर्मेंस इसके अंदर मिल जाता है। ये जो एसी की कूलिंग जो है ये काफ़ी अच्छी है। देखो अगर आपको फास्ट कूलिंग करनी है तो इसके अंदर आपको पीछे की तरफ एसी वेंट्स वगैरह जो है नहीं मिलते, लेकिन हाँ आपको अगर फास्ट कूलिंग करनी है तो आप अपने विंडो जो है तो कुछ देर के लिए उतार सकते हो, जिससे जो है कूलिंग जो है वो फास्ट हो सकती है, ठीक है। एक चीज़ मैं आपको यहाँ पर बताना भूल गया, यहाँ पर इसका जो माइक है वो आपको इसके अंदर यहाँ पर मिल जाता है। अब देखो बात करते हैं इसके मटेरियल सिलेक्शन की। तो मटेरियल सिलेक्शन की अगर बात करें तो यहाँ पर आप देख रहे हो ये आपको एक मटेरियल मिलता है, उसके अलावा जो मटेरियल है वो आपको यहाँ पर अलग थोड़ा मिलता है। इस प्रकार से इसके अंदर कम से कम भी तीन तरह की जो मटेरियल एक्चुअली यूज़ किया। देखो प्लास्टिक तो वही है, प्लास्टिक का जो टेक्सचर है वो तीन तरह का यूज़ किया और काफ़ी अच्छा यूज़ किया गया है, ठीक है, इस प्राइस रेंज के हिसाब से। दूसरी बात, फिट एंड फिनिश लेवल की अगर बात करोगे तो किसी प्रकार की आपको प्रॉब्लम उसके अंदर तो नहीं आएगी। फिट एंड फिनिश लेवल आप देख ही रहे हो कितने अच्छे इसके अंदर आपको मिल जाते हैं। अब मैं आपको इसका 1000 सीसी का जो इंजन है वो मैं आपको पेट्रोल इंजन जो है वो मैं आपको दिखा दूँ। उसके खोलने के लिए, बोनट को खोलने के लिए यहाँ पर एक लीवर दिया गया है। अब देखो इसके जो पेट्रोल इंजन की बात करें तो आपको 1000 सीसी का इसके अंदर पेट्रोल इंजन है वो मिल जाता है। और अगर बात करें यहाँ पर इंजन वे की तो देखो काफ़ी नीट एंड क्लीन आपको इसके अंदर इंजन वे जो है वो मिल जाता है। हर एक चीज़ परफेक्टली आपको मिलती है, ताकि आप जब भी आपकी कार में कोई प्रॉब्लम हो उसे जब भी आप मैकेनिक के पास लेके जाएँ तो आपको उसमें प्रॉब्लम जो है वो ना हो। ABS plus EBD की जो किट वगैरह आपको यहाँ पर मिल जाती है, प्रॉपर वाशर वगैरह के लिए यहाँ पर आपको फ्लूइड के लिए जो जगह वो दी जाती है। अब देखो इंजन हुड की अगर बात करें तो इसके अंदर आपको किसी प्रकार की कोई नॉइज़ कैंसलेशन मटीरियल जो है वो नहीं दिया जाता। वैसे उसकी कोई ज़रूरत भी नहीं है क्योंकि मारुति की जो इंजन है वो ऑलरेडी काफ़ी साइलेंट होते हैं, पेट्रोल इंजन खास करके, ठीक है। और वैसे भी अब तो मारुति लगभग कार्स में अपनी जो है पेट्रोल इंजन ही देने लग गई है। तो बस इसको करते हैं बंद। तो बस इतना ही था आज की वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए वीडियो को, और ऐसी और वीडियो अगर आप देखना चाहते हो तो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। तब तक के लिए जय हिंद।